यूपी में 11 सीटों पर 10 जून को राज्यसभा चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में सोमवार को यानी आज राष्ट्रीय लोकदल के अध्यक्ष चौधरी जयंत सिंह ने RLD और सपा के संयुक्त उम्मीदवार के रूप में राज्यसभा चुनाव के लिए नामांकन कर दिया है। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव के साथ पहुंचकर उन्होंने नामांकन की प्रक्रिया पूरी की। jayant chaudhary ने राज्यसभा भेजे जाने को अपना सम्मान बताते हुए अखिलेश यादव और गठबंधन के दूसरे दल का आभार जताया है। नामांकन दाखिल करने के बाद jayant chaudhary ने कहा कि समाजवादी पार्टी के साथ हमारा गठबंधन कायम है और कायम रहेगा। जिस तरह हम मिलकर विधानसभा चुनाव में मजबूती से लड़े, उससे हमारा गठबंधन मजबूत हुआ है। राज्यसभा प्रत्याशी बनने के लिए मैं अखिलेश यादव और सपा कार्यकर्ताओं का आभार प्रकट करता हूं। राजनीतिक गलियारों में अखिलेश यादव के इस फैसले की काफी चर्चा चल रही है। जानकार इसे बड़ा सियासी चाल के रूप में देख रहे हैं। दरअसल अखिलेश यादव की पश्चिमी यूपी में मुस्लिम जाट समीकरण को और मजबूत करने पर नजर है। यूपी की 11 सीटें खाली हो रही हैं, जिसमें से 3 सपा के उम्मीदवार जीत सकते हैं। ऐसे में अखिलेश इन तीनों सीटों में से 2 सीटों पर पश्चिमी यूपी के नेताओं को ही राज्यसभा भेजने का फैसला किया है। जावेद अली और jayant chaudhary दोनों नेता पश्चिमी यूपी के बड़े नाम रहे हैं। खास बात यह है कि एक मुस्लिम और एक जाट नेता के सहारे अखिलेश यादव इस बरादरी की गांठें आपस में मजबूत करने की कोशिश में लगे हैं। इसी साल विधानसभा के हुए चुनाव में इसी समीकरण के सहारे अखिलेश यादव को पश्चिमी यूपी में सियासी उम्मीद की किरण दिखी थी। सपा को ही नहीं बल्कि इस जाट मुस्लिम समीकरण से jayant chaudhary को भी भारी फायदा हुआ है। अब देखना होगा कि अखिलेश यादव को इस फैसले का 2024 के लोकसभा चुनाव में कितना फायदा मिलता है। Bureau report, next9newsnation.